किसी भी आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर के अंदर आपका जो column होता है वो काफी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल मेंबर होता है। आज की वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा कि अगर आप किसी बिल्डिंग का Construction करवा रहे हैं या फिर आप किसी आरसीसी बिल्डिंग को डिजाइन कर रहे हैं तो उसमें आप कितने टाइप्स के कॉलम्स जो है आप यूज कर सकते हैं। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित कटारिया, आप सभी का स्वागत है solitude education के यूट्यूब चैनल पे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आपका types of column in building construction. चलते हैं आपका लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर और जो हमारा टॉपिक है उसके बारे में आपका आज की वीडियो के अंदर वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो आपका column का टाइप है वो है आपका rectangular column. सबसे ज्यादा कॉमनली यूज किया जाने वाला आपका column है आपका, और आप ज्यादातर जो आपका इस टाइप के column होते हैं वो आपका रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स के अंदर आपका सबसे ज्यादा प्रोवाइड कराया जा, कराए जाते हैं। इस टाइप के आपके जो कॉलम्स होते हैं, जैसा आप अपनी स्क्रीन के अंदर देख पा रहे हो, इनके अंदर क्या होता है कि इनकी जो आपकी विड्थ होती है वो इनकी आपकी लेंथ के कंपैरिजन में कम होती है, या फिर इसका उल्टा भी आप बोल सकते हो कि इनकी लेंथ ज्यादा होती है और इनकी आपकी जो है विड्थ जो है वो आपका कम होती है। ठीक है, इस तरह के column जो है वो आपका प्रोवाइड कराने का कई रीजन होते हैं। पहला रीजन तो ये होता है कि अगर आपके column पे सेंटर पे लोड नहीं आ रहा है, ठीक है, तो उस केस में आपका अगर आपका इसेंट्रिक लोड है तो उस केस में हम लोग जो आपका बिल्डिंग के अंदर rectangular column प्रोवाइड कराते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारी बिल्डिंग्स के अंदर क्या होता है कि column के ऊपर जो बीम आता है वो एक साइड से बीम जो है आपका column के एक फेस पे आ रहा है और दूसरे साइड से बीम जो है वो आपका दूसरे फेस पे आ रहा है। तो उस केस में हमें क्या करना पड़ता है कि column की लेंथ को जो है वो आपका इंक्रीज करना पड़ता है ताकि मेरा जो column है वो आपका एग्जैक्ट आपका जो बीम है वो column के ऊपर आ सके और लोड डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर हो सके। दूसरा इसका आपका आर्किटेक्चरल रीजन भी होता है आपका, जैसे जनरली क्या होता है कि अगर हम किसी रेजिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर जो है column की विड्थ इंक्रीज कर देंगे तो उस केस में क्या होगा कि जब हम उस रूम वगैरह का डिजाइन करेंगे तो वहां पे वो बहुत ही खराब आपका दिखेगा। जब हम पार्टीशंस वगैरह करते हैं तो जनरली क्या किया जाता है आपका, जैसे नौ इंच का पार्टीशन कर रहे हैं तो नौ इंच ही आपके column की विड्थ कर दी जाती है, या फिर अगर हम सिक्स इंच का पार्टीशन कर रहे हैं और नौ इंच हम लोग column का विड्थ रख रहे हैं तो वो मैनेजेबल होता है, ठीक है, उसमें इतनी कोई प्रॉब्लम आती नहीं है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये मेरा आपका rectangular column है, इसकी आपकी ये विड्थ है और इसके बाद यहाँ पे जो है आपका लेंथ है। तो अगर आप रेजिडेंशियल बिल्डिंग डिजाइन कर रहे हैं तो उसमें मोस्टली आपका जो है rectangular column जो है वो आपका सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपका आता है स्क्वायर column, ठीक है। स्क्वायर column के अंदर क्या होता है कि इसकी लेंथ और इसकी जो विड्थ होती है दोनों आपका सेम होती है। जैसे अगर आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे होंगे ये 400 एमएम इसकी लेंथ है, 400 एमएम ही इसकी आपका जो है विड्थ है, क्लियर। इस तरह के जो आपके स्क्वायर column होते हैं जनरली वो आपका यूज किए जाते हैं कमर्शियल बिल्डिंग्स के अंदर, ठीक है। और जनरली इनके जो है काफी साइज है, जैसे कि आपका 600 बाई 600 काफी यूज किया जाता है आपका, 800 बाई 800 जो है आपका साइज जो है वो यूज किया जाता है। इसके अलावा 900 बाई 900 का साइज भी काफी फेमस है। 1 मीटर बाई 1 मीटर यूज किया जाता है, 1200 बाई 1200 आपका यूज किया जाता है। वो डिपेंड करता है आपका कि किस तरह की बिल्डिंग्स हम लोग यूज कर रहे हैं। जैसे अगर आप किसी मॉल्स वगैरह के अंदर अगर आप जाओगे तो उसकी पार्किंग में कभी जाना तो वहां पे आप column के साइज देखना, आपको मोस्टली कॉलम्स आपको स्क्वायर शेप के अंदर आप वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे और उनके साइज जनरली आपको 1 मीटर बाई 1 मीटर, 900 बाई 900 या फिर 1200 बाई 1200 आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे देखो आप यहाँ पे इमेज के अंदर भी आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। जनरली रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स के अंदर स्क्वायर column कम यूज किए जाते हैं क्योंकि रेजिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर आपका rectangular column आपका काफी ज्यादा यूज किए जाते हैं और स्क्वायर column वहां पे भी यूज किए जाते हैं जहां पे हमारा स्पैन जो होता है वो काफी बड़ा होता है। तो उस केस में भी हम लोग जो आपका क्या करते हैं, आपका rectangular column के कंपेरिजन में आपका स्क्वायर column को वहां पे ज्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। इसके बाद आपका मेरा नेक्स्ट आता है सर्कुलर column, ठीक है। सर्कुलर column भी काफी इंपॉर्टेंट आपका column होता है और सर्कुलर column को बेसिकली दो जगह आपका प्रोवाइड कराया जाता है। पहला तो उसको प्रोवाइड कराया जाता है आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से कि हमें बिल्डिंग में कोई एलिवेशन वगैरह देना है तो वहां पे क्या होता है कि सर्कुलर column काफी अच्छा जो व्यू है वो काफी अच्छा आता है सर्कुलर column का। दूसरा क्या होता है कि इनकी जो लोड कैरिंग कैपेसिटी होती है एज कंपेयर टू रेक्टेंगुलर या फिर आपका स्क्वायर column वो काफी ज्यादा होती है। तो जहां पे अगर आपका लोड की बात आती है तो उस केस में हम लोग जो आपका सर्कुलर column आपका प्रोवाइड कराते हैं। आपने जनरली देखा होगा कि जितने भी मेरे ब्रिजेस वगैरह होते हैं उसमें मोस्टली जो बीम का साइज होता है वो आपका सर्कुलर शेप ही आपका प्रीफर जो है वो आपका किया जाता है क्योंकि इनकी लोड कैरिंग कैपेसिटी आपका काफी ज्यादा होती है। लेकिन चूंकि हम बिल्डिंग्स की बात कर रहे हैं तो बिल्डिंग के अंदर आपको आ, ये एलिवेशन के अंदर आपको मिलेगा, जैसे कहीं पे एलिवेशन के अंदर आप डबल स्टोरी का या फिर कॉलम्स जो है वो आपका प्रोवाइड कराते हैं, या फिर आपके कमर्शियल रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स के अंदर भी ये आपको देखने के लिए मिलेगा जहां पे आपका स्पैन काफी बड़ा होता है क्योंकि वहां पे लोड काफी ज्यादा होता है। और सर्कुलर column की एक सबसे अच्छी खास बात क्या है कि आपका जैसे rectangular column या फिर हम स्क्वायर column हम लोग यूज करते हैं तो उसमें मिनिमम जो आईएस कोड के अकॉर्डिंग रेनफोर्समेंट यूज की जाती है वो 4 नंबर्स की जाती है। लेकिन मेरा जो सर्कुलर column होता है उसके अंदर मिनिमम रेनफोर्समेंट आपका जो है 6 नंबर्स, मतलब 6 से कम हम जो है आपका कर ही नहीं सकते। जैसे देखो आप यहाँ इमेज में भी देखोगे तो 1 2 3 4 5 6, ठीक है। तो मिनिमम नंबर ऑफ रेनफोर्समेंट हम जो है इसके अंदर आपका 6 यूज करते हैं। तो ये आपका rectangular column और आपका जो सर्कुलर स्क्वायर column होता है उससे ज्यादा आपकी जो है इसकी स्ट्रेंथ आती है। तो अगर आप कहीं पे ऐसी बिल्डिंग डिजाइन कर रहे हैं जहाँ पे आपको आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ वहाँ पे लोड भी उसका ज्यादा है, बिल्डिंग के अंदर स्पैन ज्यादा है, तो वहाँ पे आप सर्कुलर column यूज कर सकते हो। इसके बाद मेरा आपका जो नेक्स्ट column है वो है आपका हेक्सागन column. इसकी आपकी जो साइड्स होती है वो आपका 6 साइड होती है। आपने जैसे सुना होगा पेंटागन्स, हेक्सागन, ऑक्टागन्स, तो जितनी जैसे पेंटागन्स होती है इसकी 5 साइड होती हैं, इसके अलावा हेक्सागन की 6 होती है आपका, ऑक्टागन की आपकी 8 होती है। तो बेसिकली आपका ये पॉलीगन्स होते हैं, ठीक है। तो इसका भी आपका जो है कॉलम्स आपका कुछ ये अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये आपका हेक्सागन है क्योंकि इसकी आपकी 6 नंबर ऑफ साइड है, 1 2 3 फोर, फाइव और सिक्स, ठीक है। अगर आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखोगे तो ये आपका एक ऑक्टागन है, इसकी आपकी जो साइड है नंबर ऑफ साइड इसके अंदर आपका एट है, one two three four five six seven eight, ठीक है। अगर ये पेंटागन होता तो इसकी फाइव साइड होती। बेसिकली इस तरह के जो कॉलम्स होते हैं वो मोस्टली आपको ब्रिजेस के अंदर आपको ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे, या फिर आर्किटेक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर किसी बिल्डिंग के अंदर कोई ऐसा एलिवेशन देना है जहां पे हमें इस तरह का कोई column प्रोवाइड कराना है वहां पे हम इसको प्रोवाइड करा सकते हैं। या फिर अगर मुझे लोड कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा है, स्पैन अगर वहां पे ज्यादा है, लोड column के ऊपर ज्यादा आ रहा है, तो उस केस में भी हम इस तरह के column जो है आपका बिल्डिंग्स के अंदर आपका जो है प्रोवाइड करा सकते हैं। जैसे अगर आप इस बिल्डिंग के अंदर देखोगे तो यहाँ पे ये मोस्टली कॉलम्स जो हैं वो आपका हेक्सागन ही आपके कॉलम्स जो हैं वो दिए गए। जैसे एंशिएंट टाइम की अगर मैं बात करूं तो जो पिलर्स बनते थे वो आपके स्टोन के पिलर्स बनते थे, तो या तो वो सर्कुलर शेप में ज्यादा बनाए जाते थे या फिर आपका इस तरीके से पॉलीगन शेप्स के अंदर हेक्सागन, ऑक्टागन। क्लियर हो गया। तो आज के टाइम पे भी इनका यूज किया जाता है आरसीसी के अंदर, लेकिन जहाँ पे लोड कैपेसिटीज ज्यादा होती है, लोड की मतलब लोड बिल्डिंग के ऊपर काफी ज्यादा आ रहा होता है, या फिर कोई ऐसा आर्किटेक्चरल हमें व्यूज आपका इस तरीके से रिक्वायरमेंट है तो वहां पे इनकी आपका दिया जाता है। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है L type column. Basically L type column जो है बिल्डिंग्स के अंदर दिए जाते हैं, लेकिन मोस्टली ये दिए जाते हैं आपके कॉर्नर्स पे। जैसे कोई कॉर्नर्स की कोई बिल्डिंग्स है या फिर बिल्डिंग का कोई आपका कॉर्नर है, तो उस केस में क्या किया जाता है, आपका एल टाइप column प्रोवाइड करा दिया जाता है, ताकि ये दोनों तरफ से जो आपके बीम्स आ रहे हैं उनको प्रॉपरली आपका जो है लोड को मैनेज कर सके और उसको आपका डिस्ट्रीब्यूट कर सके, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो इनके अंदर रेनफोर्समेंट आपकी कुछ इस तरीके से प्लेस की जाती है। ये यहाँ पे मेन बार्स हैं जो वर्टिकल बार्स होती हैं, उसके बाद ये यहाँ पे आपकी जो है आपकी स्टिरप्स हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे ऐसे स्टिरप्स जो है आपका प्रोवाइड की जाती है। ये जो पॉइंट होता है आपका ये कॉमन पॉइंट हो जाता है। इधर साइड से जो आपकी स्टिरप्स आ रही है, इधर से जो आपकी स्टिरप्स आ रही है, कॉर्नर जंक्शन पे आके वो एक दूसरे से मीट करती है। यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे भी इस तरीके से ये मीट कर रही है, यहाँ पे भी आपका जो है ये इस तरीके से मीट कर रही है। इनको प्रोवाइड कराने का एक तो क्या होता है कि कॉर्नर पे जब हम इसको प्रोवाइड कराते हैं तो कॉर्नर पे ये स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराता है एज कंपेयर टू अगर मैं rectangular column या फिर आपका स्क्वायर column प्रोवाइड कर रहा हूँ उसके कंपैरिजन में अगर आप एल शेप column जो है अगर आप बिल्डिंग के अंदर यूज करोगे तो वहां पे ये आपको काफी ज्यादा स्टेबिलिटी जो है वो आपको ये प्रोवाइड कराएगा। इसके अलावा जो है इनकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी जो है आपका एज कंपेयर टू जो आपके रेक्टेंगुलर या स्क्वायर column होते हैं उनसे कहीं ज्यादा होती है, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो इनकी शेप भी बड़ी हो जाती है और आपका इनके अंदर नंबर ऑफ बार भी आपकी इंक्रीज हो जाती है, तो जिसकी वजह से ऑटोमेटिक इनकी आपका जो बेंडिंग की कैपेसिटी होती है रेजिस्ट करने की वो काफी ज्यादा होती है।
इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट आता है T type column. T type column जो है वो आपका वैसे बिल्डिंग के अंदर काफी रेयरली ही आपके यूज किए जाते हैं और इनका जो शेप होता है वो आपका कुछ इस टाइप से आप देखोगे तो इस टाइप से इनका कुछ शेप होता है। ये मोस्टली अगर कहीं पे कुछ ज्यादा ही लार्ज स्पैन आ रहा है और हमें आपका तीनों साइड से बीम को जो है एक प्रॉपर सपोर्ट जो है वो आपका देनी है और बेंडिंग को भी रेजिस्ट करना है, तो उस केस में हम लोग जो आपका टी टाइप जो column है वो आपका प्रोवाइड करा सकते हैं। इनके अंदर अगर आप देखोगे तो कुछ इस टाइप से रेनफोर्समेंट दी जाती है। ये स्टिरप्स मेन इस तरीके से यहाँ पे प्रोवाइड की है और दूसरी आपकी जो स्टिरप्स है वो आपकी यहाँ पे इस तरीके से प्रोवाइड की है। तो ये जो है आपके चार नंबर ऑफ बार जो है ये वाली और ये आपकी कॉमन हो जाएगी। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपका इस तरीके से है और यहाँ पे भी आपका इस तरीके से। ऐसे अगर आप इसके अंदर भी देखोगे तो यहाँ पे भी आपका कुछ इस टाइप से है और उसके बाद आपका यहाँ पे भी कुछ इस टाइप से है, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन टाइप ऑफ जो है आपके हम लोगों ने आज की वीडियो के अंदर column जो है डिस्कस किए। सबसे पहला था आपका rectangular column जो कि हम यूज करते हैं रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स के अंदर मोस्टली। इसके बाद था आपका स्क्वायर column जो कि कमर्शियल बिल्डिंग्स के अंदर आपका यूज किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट था हमारा circular column, circular hexagon columns. ये मेनली आपका एलिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर अगर लोड आपका ज्यादा है तो उस केस में भी हम लोग जो आपका इस टाइप के कॉलम्स यूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट थे आपके ये एल टाइप column या फिर आपका टी टाइप column, और इसके अंदर कुछ अलग टाइप के भी column होते हैं, जैसे प्लस साइन वाले जो column होते हैं वो भी आपका यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के कॉलम्स भी आपका यूज किए जाते हैं। बिल्डिंग्स के अंदर काफी कम देखने को मिलेंगे, लेकिन आपका जो ब्रिजेस वगैरह होते हैं उस केस में आपको ये ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे। तो जैसे जैसे आपका रिक्वायरमेंट और आपकी लोड उसके ऊपर कितना आ रहा है उसके अकॉर्डिंग हमारे जो साइज है वो आपके चेंज होते रहते हैं, ठीक है। इसमें अगर आप और डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप टॉपिक मेंशन कर सकते हैं, या फिर आप किसी और टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो उसका भी नाम आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड डाउट है तो वो भी आप हमसे बात कर सकते हैं, नीचे नंबर्स दिए गए उन पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी वीडियो क्लोज करने से पहले वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.